Welcome to UPPSC Wallah. So guys, आप सभी बच्चों का मैं अमन नामदेव स्वागत करता हूं, वंदन करता हूं, अभिनंदन करता हूं current affairs की सीरीज में। 14 फरवरी आज तारीख है और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 14 फरवरी से रिलेटेड काफी सारी न्यूज, राइट। चूंकि 14 फरवरी है, सब लोगों को याद होगा क्या है। आप लोग सोच रहे हैं वैलेंटाइन डे, नो भाई <laughs> वो तो है ही। उसके अलावा मैं आप लोगों को पुलवामा अटैक का दिन भी याद करवाना चाहता हूं। लोगों के लिए जो 44 लोगों की जान गई थी आज ही के दिन, I think it is a black day, right. तो वतन से मोहब्बत हो इस कदर निभा गए, वतन से मोहब्बत हो इस कदर वो निभा गए, मोहब्बत के दिन वतन पर जान लुटा गए, मोहब्बत के दिन वतन पर जान लुटा गए। तो पुलवामा अटैक के सारे लोगों के लिए श्रद्धांजलि है ना, लोगों को पता होना चाहिए कि उस दिन क्या हुआ था, राइट। चलिए क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। तो एज यूजुअल उत्तर प्रदेश से जुड़ी हुई प्रमुख खबरें, अंतर्राष्ट्रीय और भारतीय न्यूज, कुछ स्पोर्ट्स की न्यूज और स्टैटिक जीके हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, कल मैंने आप लोगों को बोला था कि आप लोग जो है उत्तर प्रदेश के कुछ प्रमुख जो भी नेशनल पार्क है उनके बारे में बढ़िया सा डायग्राम बनाइए और दीजिए, राइट। तो I think यहाँ पे जो डेढ़ दो हजार बच्चों ने क्लास देखी है, पूरे के पूरे डेढ़ दो हजार बच्चों ने क्लास बना दिया है, उनमें से डायग्राम बनाया है और भेजा भी है टेलीग्राम चैनल पर। तो वहां पर कुछ में से एक हमारे भैया अजय भाई है, I think Ajay भाई, राइट। तो इनके लिए तालियां हो जाए, इन्होंने एफर्ट नहीं, अजय नहीं है, पलक, पलक मैडम है। फिर इसके अलावा हम लोग नेक्स्ट देखते हैं तो यहाँ पर रत्नेश बाबू ने भी बहुत बढ़िया तरीके से यूपी का मैप बना के पूरे के पूरे national parks, wild life sanctuaries ये दिखा है। इससे होता मालूम है क्या है, मैप वर्क करने से आपको चीजें और अच्छे तरीके से याद हो जाती हैं। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था, ro aro का पेपर इस बार हो चुका है, राइट। और ro aro के पेपर में जो हम लोगों ने पढ़ाया था वही आया, राइट। अगर आपको याद नहीं हो तो मैंने पूरा का पूरा मेडल टैली के बारे में जो एशियन गेम्स 2023 के हुए थे, पूरे मेडल टैली के बारे में आपको बहुत अच्छे से बताया था। तो यहां पर अगर आपको याद हो तो मैंने भारत का बताया था कि भारत के टोटल, मतलब अगर अपन देखें तो भारत में टोटल 107 लोगों को जो है मेडल्स प्राप्त हुए जो जीते, राइट, जो कि एशियन गेम्स था, राइट। अगर आपने ये भी सही कर दिया होता, ये भी सही कर दिया होता तो भी बहुत आसानी से ये सॉल्व हो जाता, क्योंकि डी टू सिर्फ और सिर्फ डी में ही है। उसके अलावा आप देखेंगे ए का 3 है, राइट, 383 चाइना ने पाया है। अगर ये भी नहीं मालूम है तो ये तो आपको पता होता, मतलब तुगड़म तिगड़म भी लगा देते कि भाई हंजाओ चाइना, राइट। तो ये चीजें अपन को याद रखना है कि हाँ भाई चाइना में आबादी ज्यादा है तो ज्यादा से ज्यादा मेडल तो उन्होंने ही जीता होगा। तो ए का हो गया 3, राइट, ए का हो गया 3, ए का हो गया 3, यहां पर भी, यहां पर भी, तो ये हट गए थे, ये हट गए थे। और भारत का अगर याद होता तो एक से ही आंसर आ जाता, that is B का 4। तो जापान का हो गया 188 और रिपब्लिक ऑफ कोरिया का हो गया 190, राइट। तो इस तरीके से मेडल टैली थी और ये पूरा मतलब मैंने पढ़ाया था वही का वही एज it is आ रखा है। खैर आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग देखो अभी क्या हुआ है जी, आज ही का पेपर जब मैं पढ़ रहा था तो यूएई, यूएई के प्रेसिडेंट राइट। पहली चीज तो आपको जो याद रखने की बात है वो ये है कि यूएई के प्रेसिडेंट कौन है। तो यूएई के प्रेसिडेंट है मोहम्मद बिन जायद अल नहयन, मोहम्मद बिन जायद अल नहयन, ये हमको याद रखना है, यूएई के ये प्रेसिडेंट, राइट। तो यूएई के जो प्रेसिडेंट हैं इन्होंने अभी पैक्ट साइन करा है। किस पे साइन करा है जी? डिजिटल पेमेंट्स को लेकर। तो डिजिटल पेमेंट्स को लेकर इन्होंने पैक्ट साइन करा हुआ है, ये भी हम लोगों को याद रखना है। डिजिटल पेमेंट्स को लेकर जो है पैक्ट साइन करा हुआ है, ये भी हम लोगों को याद रखना है। क्लियर है? तो ये आप लोगों से पूछा जा सकता है कि भाई किसको लेकर अभी इन्होंने यूएई ने जो है एक पैक्ट साइन करा हुआ है, तो वो डिजिटल पेमेंट्स को लेकर सारे के सारे जो डिजिटल पेमेंट प्लेटफॉर्म्स होते हैं, राइट। फिर उनके अलावा आप देखेंगे जी ट्रेड हो गया, एनर्जी हो गया, राइट। तो ये हम लोगों को याद रखना होगा। क्लियर है? तो India and the UAE sign pacts and bilateral investment promotion pact, infrastructure development and n number of things, right. तो ये अपन को याद रखना है। अब देखिए उत्तर प्रदेश से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट खबरें, राइट। तो उत्तर प्रदेश से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट खबरें अगर हम लोग देखें संपदा जी, तो विकास की रैंकिंग में अंबेडकर नगर को मिली है क्या? हैट्रिक। तो अंबेडकर नगर को क्या मिली है बच्चों? हैट्रिक। तो याद रखना है कि दर्पण डैशबोर्ड रैंकिंग में मुजफ्फरनगर पहले से पांच स्थान पर खिसका और जौनपुर सबसे फिसड्डी रहा। खैर, तो आपको बस याद रखना है कि विकास की रैंकिंग में अंबेडकर नगर को मिली है रैंकिंग, दैट्स ऑल। कि अगर कहीं से पूछ ले यूपी का खबर है, ठीक है, तो अंबेडकर नगर को मिली है बेस्ट रैंकिंग, बस that's all what you need to remember, right. चलिए आगे बढ़े, एक क्लिक पर मिलेगी नागरिक सेवाएं। मतलब जैसे अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं, राइट, पुलिस से कोई कंप्लेन करना है या फिर कोई चीज करनी है, जैसे कहीं क्षेत्र में शूटिंग करना है, कहीं पर धरना प्रदर्शन करना है, तो एक बार पुलिस की परमिशन जरूरी होती है, पुलिस से पूछताछ करनी होती है। तो अब ऑनलाइन भी ये पॉसिबल हो पा रहा है, वो भी कहां पर जी? लखनऊ में। कौन से शहर में बच्चों? लखनऊ में। तो यहां पर देखिए धार्मिक कार्यक्रम, शूटिंग, धरना प्रदर्शन समेत अन्य योजनाओं की अनुमति के अनुमति के लिए अब भागदौड़ नहीं करनी पड़ेगी, घर बैठे ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे, है ना। तो जितने भी आम लोग हैं, नागरिक सेवाएं जो भी चाहिए तो वो ऑनलाइन जो है आराम से, ठीक है, यूज कर सकते हैं, वो भी कहां पर जी? लखनऊ में। क्लियर है? चलिए ये भी हो गया। देखो अभी मैं क्या करता हूं ना, जैसे आपको पेपर के जो भी कटिंग्स होती हैं यूपी से रिलेटेड रहती हैं, तो वो कटिंग में लेकर आ रहा हूं ताकि आप लोगों के लिए हेल्पफुल हो जाए। अब इस कटिंग में हर चीज इंपॉर्टेंट नहीं है, जैसे हम लोगों ने यूएई के बारे में पढ़ा तो आपको ये पता होना चाहिए कि इस कटिंग में से पूछा क्या जाएगा, राइट। आपको ये पता होना चाहिए कि हाँ भाई ये आया है तो क्या पूछा जाएगा, अंबेडकर नगर पे पूछा जाएगा। कौन सी रैंकिंग, डेवलपमेंट को लेकर रैंकिंग जो है उत्तर प्रदेश के सभी आ, जो है अलग अलग जिलों में इनके आई है। इसके अलावा आप देखिए एक विकल्प पर मिलेगी नागरिक सेवाएं, तो वो कहां पर जी? लखनऊ में चालू हुई है, राइट। तो ये हम लोगों ने देख लिया। फिर आप देखिए यूपी में सौ शाखाएं खोलेगा ओवरसीज बैंक।
अब आप देखिए जी, ओवरसीज करके बैंक है तो उत्तर प्रदेश में सौ से अधिक शाखाएं खोलने वाला है। कितने जी? सौ से अधिक जो है शाखाएं खोलने वाला है। तो इंडियन ओवरसीज बैंक प्रदेश में सौ नई शाखाएं खोलने जा रहा है, इसकी तैयारी प्रारंभ कर दी गई है। अठारह जिलों में बैंक की एक भी शाखाएं नहीं थी, मतलब तो इसीलिए सौ और अलग-अलग जगहों पे शाखाएं खोलेंगी ओवरसीज बैंक की, राइट। तो ये भी हम लोगों को याद रखना है। तो ये हो गई नेक्स्ट न्यूज। अब आ-, आगे बढ़ते हैं हम लोग, राइट। तो अब देखिए हुआ वाले में क्या है जी, ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी हुई है जीबीसी फोर पॉइंट ओ, फोर दशमलव ओ, जीबीसी फोर दशमलव ओ। अब इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं फोर दशमलव ओ के बारे में। हो क्या रहा है ना, उत्तर प्रदेश स्टेट इंडस्ट्रियल जो डेवलपमेंट अथॉरिटी है, जिसको बोलते हैं यूपीएसआईडीए, क्या नाम है जी, UPSIDA, Uttar Pradesh state industrial development authority, Uttar Pradesh state industrial development authority, right. तो जो यूपीएसआईडीए है, इसकी खास बात क्या है बच्चों, तो जो यूपीएसआईडीए है इसके द्वारा बहुत सारे इन्वेस्टमेंट हुए अलग-अलग क्षेत्र में, इसके द्वारा बहुत सारे स्टेटमेंट वो इन्वेस्टमेंट हुए अलग-अलग क्षेत्र में, राइट। तो मथुरा हो गया, उसमें तकरीबन साढ़े छह हजार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट करा जा रहा है डेवलपमेंट को लेकर। बुलंदशहर में तकरीबन चार हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट, अमेठी में सोलह सौ नब्बे मतलब सत्रह सौ करोड़ के अप्रोक्सीमेटली इन्वेस्टमेंट, ऐसे ही मेरठ हो गया, ऐसे ही गौतम बुद्ध नगर हो गया और ऐसे ही अलीनगर अलीगढ़ हो गया, राइट। तो ये हम लोगों को याद रखना है कि भाई अलग-अलग क्षेत्र में क्या करा जा रहा है, इन्वेस्टमेंट करा जा रहा है। तो ये न्यूज बहुत ज्यादा सुर्खियों में कि देख उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिकी विकास प्राधिकरण उन्नीस फरवरी को लखनऊ में होने वाले चौथे ग्राउंड ब्रेकिंग समारोह, राइट। तो ये कौन से नंबर का ग्राउंड ब्रेकिंग समारोह हो रहा है, फोर्थ संस्करण है ये, करण है, ये हमको याद रखना है, चौथे नंबर का संस्करण है, राइट। तो उसमें तकरीबन डेढ़ लाख करोड़ रुपए से अधिक के एमओयू शुरू करने की तैयारी करी गई है। एमओयू मतलब मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग कि भाई इतना इतना विकास ऐसे ऐसे करके होगा, ये हमको याद रख लेना होगा, राइट। चलिए, तो यही सब लिखा हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है इनॉग्रेट करेंगे इस सेरेमनी को, वो भी इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान at the state capital, right. तो स्टेट कैपिटल में ही ये होगा। इसके अलावा देखिए इसमें ये लिखा हुआ है कि तकरीबन ऐसे बहुत सारे प्रोजेक्ट्स रहेंगे, चौदह हजार से भी ज्यादा प्रोजेक्ट्स रहेंगे जिसमें दस लाख करोड़ रुपए जो है उत्तर प्रदेश के विकास के लिए लगाया जाएगा। इसके अलावा आप देखेंगे aim is to create employment for thirty three point five zero lakh youth, तकरीबन तैंतीस से चौंतीस लाख युवाओं को इससे रोजगार मिलेगा। फिर इसके अलावा और भी कई सारे सेमिनार्स होंगे और एफडीआई को अट्रैक्ट करने की बात करी जाएगी। खैर, तो ये हम लोगों ने चार पांच चीजें देख ली। अगर आपसे पूछा जाए कि भाई ये बताओ जरा यूपीएसआईडीए का फुल फॉर्म क्या है, राइट, या फिर ग्राउंड वर्किंग सेरेमनी क्या है, तो ये याद रखना है इन्वेस्टमेंट को लेकर है, ठीक है। इसमें इतने करोड़ का खर्चा करा जा रहा है, यूपी का विकास करा जा रहा है। उसके अलावा ये कौन से नंबर का संस्करण है, तो फोर पॉइंट ओ मतलब फोर्थ नंबर का है, राइट। तो ये हमें याद रख लेना होता है। चलिए, ये हम लोगों ने देखा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले बच्चों। तो यहां पर क्या है, अब आप लोगों के लिए मैं क्वेश्चन लेकर आया हूं, आप लोगों को आंसर देना है। सबसे आखिरी में हम लोग क्या देखेंगे, कितने बच्चों ने सही आंसर दिया। प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है स्वामी विवेकानंद सशक्तिकरण योजना? ये हाल ही में न्यूज में उत्तर प्रदेश के लिए, तो आप लोग बताइए इसका आंसर क्या होगा। What is the primary objective of Swami Vivekananda Sashaktikaran Yojana? बताइए बच्चों उत्तर। हाँ जी, ओके गाइस, तो आप लोगों को याद हो गया होगा, है ना, ये हम लोगों ने पढ़ रखा है, ठीक है। तो स्वामी विवेकानंद सशक्तिकरण योजना की बात करें तो यहां पर जो है उत्तर प्रदेश के छात्रों को मुफ्त में स्मार्टफोन प्रदान करा जाएगा। जो भी मेधावी छात्र रहेंगे उनको ये दिया जाएगा। तो ये अभी न्यूज में था, कल इसके बारे में घोषणा भी हो गई, राइट। तो इसलिए ये न्यूज में था, इसलिए हमने कहा बता दें, राइट। यहां पर भी देखो किसी ने भी पहले पे आंसर नहीं मारा, टिक नहीं मारा है, बहुत कलाकार बच्चे हो आप लोग, राइट। तो यहाँ पे आप देखें कौशल विकास और व्यवसायीकरण प्रशिक्षण को बढ़ावा देना, ये ऐसा नहीं है। It is just you know what कि उत्तर प्रदेश में छात्रों को मुफ्त स्मार्टफोन प्रदान करना, to provide free smartphones to students in Uttar Pradesh, right. ना ही ये है कि improve the quality of education higher and technical education, right, ये भी नहीं है, ठीक है। स्पोर्ट इक्विपमेंट से भी रिलेटेड नहीं है, वोकेशनल ट्रेनिंग से भी संबंधित नहीं है, राइट। तो ये अपन को याद रखना है। कोई बात नहीं, मोए मोए हो गया, पर दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। आगे वाले क्वेश्चन में आंसर दे दीजिएगा। चलिए, तो इसके बारे में देखें तो smartphone distribution among the college students, तो स्वामी विवेकानंद युवा सशक्तिकरण योजना। अब देखो ऐसे ही तो पढ़ना होता है आपको, आपको पता कैसे चलेगा कौन सी योजना क्या कर रही है। तो उत्तर प्रदेश की स्कीम है स्वामी विवेकानंद युवा सशक्तिकरण योजना, राइट। तो यहां पर आप देखिए यूपी की शुरुआत उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, कौन भैया जी, योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा 2023 में की गई थी, ठीक है। फिर इस योजना के तहत अगले पांच वर्ष तक, कितने साल तक भैया, पांच वर्ष तक जो है उच्च शिक्षण संस्थानों में अध्ययन कर रहे राज्यों के मेधावी छात्र छात्राओं को निशुल्क स्मार्टफोन एवं टैबलेट वितरित करे जाएंगे, राइट। तो ये जो है ये बात कर रहे हैं, ये हमको याद रख लेना है। इसके अलावा काफी कुछ लिख रखा है जी, distributing smartphones to beneficiaries under the Swami Vivekananda Yuva Sashaktikaran Yojana, वो भी national PG college level, right. तो ये सब बात हो रखी है। अब हम आगे बढ़ते हैं वर्ल्ड रेडियो डे के ऊपर। तो वर्ल्ड रेडियो डे जो है कब सेलिब्रेट करा जाता है माय डियर स्टूडेंट्स? यस बताइए माय डियर फ्रेंड्स, बताइए। हाँ जी पवन कुमार जी, अमन सर की जय हो, आपकी भी जय हो। यस मिशन यूपीएससी गुरुजी इतना उछलते क्यों रहते हो, ठीक से पढ़ाइए। ओके मिशन यूपीएससी, बिल्कुल हम नहीं उछलेंगे, ऐसे अब हम रोबोट की तरह खड़े हो जाएंगे, बिल्कुल नहीं उछलेंगे, ठीक है, ऐसा हो गया।
तमीज सीखना भी बहुत जरूरी है, बोलने का एक तरीका होता है। मिशन यूपीएससी जी, ठीक है, हम आपको इतने सम्मान से बोल रहे हैं तो बोलने का तरीका भी सीख लीजिएगा, नहीं तो इंटरव्यू में आउट हो जाएंगे। चलिए, बंदा मूवमेंट भी ना करे, आपके लिए रोबोट बन के खड़े हो जाए, हैं? <laughs> कसम बाबू। चलिए, which day of the year is celebrated as world radio day? तो वर्ष के किस दिन को विश्व रेडियो दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो यहां पर अगर आप देखेंगे जी, यहां पर अगर आप देखेंगे तो जो 13 फरवरी है, राइट, उसको वर्ल्ड रेडियो डे के रूप में सेलिब्रेट कराया जाता है। अब रेडियो डे याद रख लेना 13 फरवरी, राइट, क्यों मनाया जा रहा है तो ये तो तुम लोगों को पता होना चाहिए, है ना, रेडियो के लिए, राइट, ठीक है। चलिए, रेडियो को प्रमोट करने के लिए तो जो 13 फरवरी ऑब्जर्व कराया जाता है रेडियो डे के रूप में, क्लियर है जी, ठीक है। यहां पर आप देखें जी, due to raising awareness among the peoples and the media about the importance of radio and encourage access to information through the radio. देखो, जब टेलीविजन नहीं आया था उस टाइम पे रेडियो का बहुत बड़ा रोल था, है कि नहीं है? उस टाइम पे रेडियो का बहुत बड़ा रोल था, राइट। तो आप लोग ये बोलते हैं ना कि भाई साइड में हो जाओ या ये हो जाओ, भाई मैं अगर हटूंगा नहीं तो तुमको दिखेगा नहीं, है? <laughs> तुम बात कर रहे हो उछलने की, खैर कोई बात नहीं। तो ये हमको याद रखना है, day was proclaimed by the member states of UNESCO only. और ये कब से चालू हुआ था? तो ये चालू हुआ था 2011 से, राइट। सब्सिक्वेंटली अडॉप्ट करा गया यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा 2012 में एज दी अंतरराष्ट्रीय दिवस रेडियो डे के रूप में। क्लियर है? तो ये हम लोगों ने देख लिया। अच्छा, इसकी थीम क्या है? Radio a century informing, entertaining and educating, right. फिर से आप ध्यान रखिएगा जी कि radio a century informing, entertaining and educating, ये हमको याद रख लेना है। चलिए आगे बढ़े हम लोग, नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़े जी। नेक्स्ट हम लोग देखें व्हाट इज वाइमार ट्रायंगल, बताइए। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, बताइए आप लोग। वाइमार करके ट्रायंगल है, ये काफी ज्यादा सुर्खियों में, ये क्या है? वेमार ट्रायंगल, वेमार ट्रायंगल, बताइए। यस, इसका उत्तर दीजिए जी। यस माय डियर स्टूडेंट्स, बताइए। बहुत ज्यादा न्यूज में देखो, मैं आपको गारंटी दे रहा हूं कि यूपी के current affairs बहुत सारे यहां से आएंगे, ठीक है। आपको बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं है, आप बस रेगुलर बेसिस पे सुनो। अभी मैं एक मैराथन लेने वाला हूं, तकरीबन 5 से 6 घंटे की मैराथन होगी, उस मैराथन को जरूर देखिएगा। That marathon is going to be like It is going to help you in the long run, right. तो बहुत अच्छी मैराथन होने वाली है जिसमें मैं घटना सार फिर से पूरी की पूरी कवर करने वाला हूं। कल मैं फिर से और भी मैगजीन्स लेकर आया हूं यूपी से रिलेटेड, तो उनको भी मैं कवर करने वाला हूं, राइट। तो वेमार अगर हम ट्रायंगल की बात करें, it is an alliance of three countries, right, या फिर इकोनॉमिक्स थ्योरी है, या बटालियन इन यूएसए आर्मी है, या प्लेस इन साउथ चाइना। देखो भाई ये जो है ना, इसका आंसर है जी ए, ठीक है। तीन देशों का ये गठबंधन है। क्या है भैया जी? तीन देशों का ये गठबंधन है, राइट। तीन देशों का ये गठबंधन है। Sumaira, then Shaista and aspirant जी ने बढ़िया आंसर दिया, राइट। अब देखिए इसके बारे में पढ़ने हो क्या रहा है ना जी, यूएस का प्रभाव, रसिया का प्रभाव कहीं ना कहीं यूरोप पे पड़ रहा है, बहुत ज्यादा पड़ता है। इसीलिए क्या हुआ कि तीन जो यूरोपियन कंट्रीज हैं, तीन यूरोपियन कंट्रीज हैं, जिनमें से एक हो गए फ्रांस, दूसरे हो गए जी जर्मनी और तीसरा हो गया पोलैंड, राइट। तो फ्रांस, जर्मनी एंड पोलैंड, यहाँ पे मैप भी बना हुआ है। तो इन लोगों ने मिलकर क्या करा, इन्होंने कहा कि भाई हम लोग वेमार ट्रायंगल बना लेते हैं। हम लोग क्या है जी, वेमार ट्रायंगल बना लेते हैं, राइट। तो यहां पर अगर आप देखें एक रीजनल अलायंस है तीन यूरोपियन कंट्री का, जिसको वाइमार ट्रायंगल बोला गया। ये कब स्थापित हुआ जी? 1991 में स्थापित हुआ। कहां पर जी? जर्मन सिटी ऑफ वाइमार। क्या प्रमोट करेगा? Cooperation between the three countries on cross border and European issues, right. ये कॉपरेशन करेगा, बस इतना अपन को याद रखना है कि किसी भी तरीके की प्रॉब्लम हो रही है तो ये तीनों कंट्रीज मिल गए। जैसे अपन लोगों ने क्वाड बनाया है ना चाइना के अगेंस्ट में, राइट। क्वाड कंट्रीज में कौन कौन आते हैं ये आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखना है। क्वाड कंट्रीज में कौन कौन आते हैं ये आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखना है। तुम लोग पता नहीं क्यों कमेंट बॉक्स लिखते नहीं हो, भर दो, पता चले कि हाँ यार बच्चे पढ़ रहे हैं। जैसे कल मैंने बोला तो सिर्फ पांच छह बच्चों ने ही मैप बना के भेजा। भाई क्यों तुम एफर्ट क्यों नहीं डालते हो? पीएससी निकालना है। अब देखो RO ARO में तो हो ही गया कांड, राइट, लेकिन अब बचा अपना पीएससी है, तो पीएससी इस बार भरोसे का, तमन्ना का दे दो, जहां तुमने ने मेहनत करी है तो अब पीएससी में तुम लोग फोड़ के रख दो, है कि नहीं है? चलिए, तो ये आप याद रखिए, क्वाड, क्वाड में कौन कौन सी कंट्री से ये आप बताइए, है ना, कमेंट बॉक्स करके। चलिए अब हम बात करें अंतरराष्ट्रीय कॉन्डम दिवस, राइट। तो ये भी जो है 13 फरवरी को मनाया जाता है, दैट्स ऑल। किसके द्वारा जी? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, राइट। तो ये अपन को याद रख लेना, 13 फरवरी एस अंतरराष्ट्रीय कॉन्डम डे सेलिब्रेट करा जाता है। WHO joins communities and partners to celebrate the day. और क्यों है जी? ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। It is to like avoid the pregnancies, HIV जो ह्यूमनो इम्यूनो वायरस होता है, है ना, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीजेस होती हैं जिसको बोला जाता है एसटीडीज, बर्थ कंट्रोल पिल्स होती है, राइट, मतलब बर्थ कंट्रोल पैचेस होते हैं, ऐसे करके कई सारे इंजेक्शंस लिए जाते हैं, तो उनसे बेटर है, राइट, इसीलिए ये बनाया जाता है। खैर, तो याद रख लेना, तारीख बहुत इंपॉर्टेंट है, thirteenth of February, right, Valentine day के एक दिन पहले, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग चले, नेक्स्ट हम लोग चले राइट अप्रोच बालाजी। तो अब देखिए यहां पर क्या हुआ है, not unconstitutional to approach deputy chief minister supreme court. अब हुआ क्या है, अब आप एक चीज समझिएगा बच्चों कि एक चीज समझिएगा बच्चों कि सुप्रीम कोर्ट जो है, सुप्रीम कोर्ट जो है उसने अभी हाल ही में क्या बोला, उन्होंने कहा कि यार ये जो, ये जो आप लोग बोल देते हैं ना, कई सारे स्टेट्स है, जैसे एग्जाम्पल के रूप में मैं उन स्टेट्स का नाम बताऊं तो आंध्र प्रदेश हो गया, आंध्र प्रदेश, यूपी हो गया, बिहार हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, महाराष्ट्र हो गया, महाराष्ट्र हो गया, राजस्थान हो गया। यहां पर मालूम है चीफ मिनिस्टर के साथ साथ चीफ मिनिस्टर के साथ साथ उप चीफ मिनिस्टर्स भी बनाया जा रहा है, राइट। और ये प्रथा चलना चालू हो गई है, ठीक है। तो क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनल है? देखो मेरे भाई, ये कॉन्स्टिट्यूशनल तो नहीं है क्योंकि संविधान में नहीं लिखा हुआ है। संविधान की बात करी जाए तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि आर्टिकल 163 क्या बोलता है, जो अनुच्छेद 163 उसका सब क्लॉज ए जो है वो क्या बात करता है, वो जो अनुच्छेद है वो कहता है कि राज्यपाल को उनके कार्यों के अभ्यास में सहायता और सलाह देने के लिए मुख्यमंत्री के साथ एक मंत्री परिषद होगा। क्या बोलता है बच्चों कि राज्यपाल को उनके कार्यों के अभ्यास में सहायता और सलाह देने के लिए मुख्यमंत्री के साथ एक मंत्रिपरिषद होंगे। ये हमको याद रख लेना है। तो नीदर आर्टिकल 163 नॉर आर्टिकल 164 जो है वो डिप्टी चीफ मिनिस्टर की बात करते हैं, ठीक है। डिप्टी चीफ मिनिस्टर की कोई भी बात नहीं करता है, ये हमको याद रख लेना है। क्लियर है? तो ये दो तीन चीज आप याद रखिएगा। अनुच्छेद 163 सब क्लॉज 1 क्या बोलता है, तो कॉन्स्टिट्यूशन का ये बोलता है there shall be council of ministers with the chief ministers as the head to aid and advise what governor. यहां पे बात सिर्फ और सिर्फ किसकी करी जा रही है, ठीक है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की बात करी जा रही है। एड एंड एडवाइस किसके द्वारा, राइट, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के द्वारा, राइट। और वो हेल्प किसको करेगा जी, गवर्नर को, क्योंकि गवर्नर जो है वो हेल्प करता है किसको जी, प्रेसिडेंट को। और हमारा जो भारतीय संविधान है वो संघीय ढांचा है, हमारा जो भारतीय संविधान है वो फेडरल, क्वासी फेडरल स्ट्रक्चर है, ये भी अपन को याद रख लेना है। क्लियर है? तो यहाँ पे चार पांच चीज याद रखना। सुप्रीम कोर्ट ने वर्डिक्ट दिया है, क्या वर्डिक्ट दिया है, तो यही लिखा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि उप मुख्यमंत्री के पद को संविधान के तरह परिभाषित नहीं किया जा सकता। जो उप मुख्यमंत्री का पद है, राइट, फिर से याद रखिएगा, उसको जो है संविधान के तरह परिभाषित नहीं किया जा सकता, लेकिन सत्तारूढ़ दल या पार्टियों के गठबंधन के वरिष्ठ नेताओं को उप मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त करना संवैधानिक, मतलब हम बोले कि संवैधानिक प्रावधानों में नहीं है, ये हमको याद रख लेना है, संवैधानिक प्रावधानों में नहीं है। ये संविधान के अनुच्छेद 14 की हम बात करें, राइट, उसका उल्लंघन भी करता है। संविधान में उप मुख्यमंत्री का कोई भी पद निर्धारित नहीं है, पर उन्होंने ये नहीं कहा है कि आप नहीं रख सकते, रखना चाहे तो रख सकते हैं, राइट, बट ऐसा संविधान में नहीं लिखा हुआ, ये अपन को याद रख लेना है, राइट। तो ये हमने याद रख लिया, ठीक है। इसके अलावा हम लोग बात करें what is the primary purpose.
of Swati portal launched by the भारतीय सरकार? तो एक स्वाति पोर्टल है, सरकार के द्वारा लॉन्च करा गया है। अब आप बताइए इसका प्राइमरी मेन उद्देश्य क्या है? तो ये हिंदी में आपके समक्ष ये चारों के चारों ऑप्शंस दे रखे हैं बच्चों। Please try to give answer first time, फटाफट जो भी देगा तो उसको हम कुछ ना कुछ क्या ही बोले, वेरी गुड ही बोलेंगे। <laughs> ठीक है, बताइए आंसर। भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए स्वाति पोर्टल का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए स्वाति पोर्टल का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? यस, पढ़ो पहले फिर आंसर दो। Achal, Sagun, Radha, very good aspirant, then Palak, Ritu, Priyanka, Pooja ji, Archana, Kamini, Avani, Arumita, Ratnesh, बेटा आंसर दो, बढ़िया बढ़िया, yes very good. Shaista, yes, Sanno Devi, Rahat ji, very good, चलो बढ़िया बढ़िया। सचिन सोनकर, प्रतीक्षा, दिवाकर, रत्नेश, आफरीन, यस, गौरव सिंह। चलिए, तो यहां पर आप लोगों ने एक बार पढ़ लिया होगा, अंग्रेजी में भी पढ़ लो। It is to provide online courses and resources for women in STEM fields, ठीक है। दूसरा क्या है, social networking platform for women in STEM to connect, right, collect करेगा डेटा को, इंफॉर्मेशन को भारतीय वुमेन से related for policy making. And last one is promote करेगा रिसर्च कोलैबोरेशंस बिटवीन भारत और अंतर्राष्ट्रीय वुमेन जो भी साइंटिस्ट होते हैं। देखो यहां पर अपन को याद रखना है, ये जो है क्या करने वाला है, देखो पोर्टल है। सबसे पहली चीज, जब भी शब्द आ जाता है पोर्टल, क्या जाता है, जैसे ही शब्द आया है पोर्टल तो कान खड़े हो जाने चाहिए, कौन, कुछ ना कुछ तो ऑनलाइन है, राइट। तो यहां पर कोई डेटा जरूर होगा, क्या होगा, डेटा जरूर होगा। अब यहां पर आप देखिएगा जी, ये क्या करेगा, कलेक्ट करेगा डेटा को, इंफॉर्मेशन को, वो भी भारतीय महिलाओं से संबंधित, दैट टू इन स्टेम। अब स्टेम का फुल फॉर्म क्या होता है बच्चों, तो स्टेम का फुल फॉर्म होता है science for women a technology and innovation portal. Science for women, for women, science for women, right, a technology and innovation portal, a technology and innovation portal, technology and innovation portal, right. तो ये हमको याद रखना है, it is going to collect data and information that to on Indian women in STEM for policy making purpose to reduce the gender gap, right. तो इसीलिए कि भाई जैसे जैसे ये पढ़ेंगी लिखेंगी तो इससे क्या होगा, जेंडर जो गैप है वो कम हो जाएगा, राइट। तो it's answer is C, right. अब हम लोग सी का आंसर देख लेते हैं। काफी कम बच्चों ने दिया है, मैक्सिमम बच्चों ने ये आंसर दिया कि ऑनलाइन कोर्स दिए जाएंगे, तो ऐसा नहीं है बेटा जी, कोई बात नहीं, हम लोगों ने पढ़ लिया, गलती करी और हम लोगों ने सीख लिया, बेस्ट पार्ट तो यही है। तो स्वाति पोर्टल के बारे में हम लोग समझ लेते हैं कि स्वाति का फुल फॉर्म, अरे मैंने इसका फुल फॉर्म बता दिया, स्टेम का फुल फॉर्म, स्टेम नहीं, स्टेम का फुल फॉर्म ये नहीं है, स्वाति का फुल फॉर्म मैंने बताया, राइट। तो ये स्वाति का फुल फॉर्म है, याद रखना, S W A T I, Swati का फुल फॉर्म मैंने ये बताया है। स्टेम का भी मैं फुल फॉर्म बता देता हूं बच्चों। तो यहां पर स्टेम जो है ना वो काय से रिलेटेड है जी, साइंस टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग, साइंस हो गया जैसे S T E double M ऐसे है ना, तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी हो गया पहली चीज, सबसे पहले एस टी से साइंस एंड टेक्नोलॉजी हो गया। फिर हम बात करें जी इंजीनियरिंग हो गया, इंजीनियरिंग हो गया, फिर हो गया मैथमेटिक्स और फिर हो गया मेडिसिन, राइट, मेडिसिन हो गया। तो ये जो है पूरे के पूरे साइंस, इंजीनियरिंग, मैथ्स और मेडिसिन, राइट। तो उसमें जो जेंडर इनइक्वालिटीज है उसको कम करा जाए, जो जेंडर गैप है उनको कम करा जाए, पॉलिसी इस तरीके से बनाई जाए ताकि महिलाएं भी इसका पार्ट बने, right. So that is all what you need to remember, right. तो स्टेम पोर्टल का फुल फॉर्म क्या है ये आपसे पूछा जा सकता है, स्टेम का रिलेटेड है ये आपसे पूछा जा सकता है, स्वाति पोर्टल का फुल फॉर्म क्या है ये आपसे पूछा जा सकता है। That's all what you need to remember, right. तो ये आप लोगों ने देख लिया, right. I think this is clear to you, right. Next हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो ये यहां पर जो डेटाबेस रहेगा वो पॉलिसी मेकिंग में हेल्प करेगा और जेंडर जो गैप है उसको कम करने में भी मददगार साबित होगा। तो ये भी हम लोगों ने देखा। ये कंप्लीट इंटरेक्टिव डेटाबेस है, first of its kind in India, ठीक है, जिसमें मतलब ये देखा जाए मेंटेन किसके द्वारा करा जा रहा है, तो एक NIPGR that is National Institute of Plant Genome Research के द्वारा इसको मेंटेन करा जा रहा है, राइट। तो याद रख लेना है किसके द्वारा जी, यहां पर आप देखेंगे जी National Institute of Plant Genome Research के द्वारा जो है विकसित करा जा रहा है, राइट। तो National Institute of Plant Genome Research के द्वारा जो है ये विकसित करा जा रहा है। क्लियर है? चलिए बच्चों आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो फिर से आप लोगों के लिए नेक्स्ट सवाल, फटाफट सारे के सारे बच्चे, my dear students, right, my dear students, सारे के सारे बच्चों फटाफट आंसर दे दीजिए। Sumit Nagal ji, he defeated whom to clinch Chennai Open title? Sumit Nagal ने किसको हराया चेन्नई ओपन खिताब जीतना, किसको हरा के चेन्नई ओपन का खिताब जीता? तो बताइए आप लोग सुमित नागल जी कौन है। पहली चीज तो आपको ये याद होना चाहिए, करंट अफेयर पढ़ोगे तो चीजें याद रहेंगी। देखो ऐसा नहीं है कि ये मैं यहां पर पहले बता रहा हूं, कई लोगों ने पढ़ लिया होगा तो वो आंसर देंगे, कई लोगों ने नहीं पढ़ा होगा तो यही क्वेश्चंस फिर से मैं सैटरडे को करवाऊंगा, तब भी आप लोग आंसर दे सकते हैं, राइट। तो इससे पता चल जाएगा कितने बच्चों को याद है, राइट। मेन मकसद क्या है बच्चों, याद रखना। Is this very much clear और not, right. चलिए तो यहां पर याद रखना है सुमित नागल जी जो है, राइट, ये इन्होंने जो है लुका नार्ती जी को हराया, तो इसका आंसर है बी। अब ये काय से संबंधित है, अभी हम इनके बारे में चर्चा कर लेते हैं। किसी बच्चे ने सही आंसर नहीं दिया, सिर्फ पलक मैम ने सही आंसर दिया, वेरी गुड बेटा। अब देखिए जी सुमित नागल जी जो है इनकी रैंकिंग की बात करिए तो ये जो है क्या है, लॉन टेनिस के प्लेयर है और वर्ल्ड की टॉप हंड्रेड रैंकिंग में से अब ये भी आ गए हैं, राइट, प्लेयर्स की रैंकिंग में। अच्छा, इनके पहले सानिया नेहवाल, आप लोगों ने सानिया नेहवाल नहीं, आ, सानिया मिर्जा जो है वो इसके पहले लॉन टेनिस में इस रैंकिंग में आगे थी, अव्वल थी। तो I think you remember Sania Mirza, Sania Mirza sorry Mirza, right, Sania Mirza, जिनके पति ने अभी फिर से एक और शादी कर ली है, पाकिस्तान के कैप्टन भी रहे हैं, अब आप लोग जानते हैं उनका नाम क्या है, वो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। क्यों शादी करी वो भी अगर लिखना हो तो लिख सकते हो, नहीं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो सानिया मिर्जा आपको याद रखना बहुत फेमस खिलाड़ी है हमारे भारत की, राइट। फिर आप देखेंगे जी इसके अलावा साइना नेहवाल, ये जो है बैडमिंटन प्लेयर है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए, तो भारतीय टेनिस स्टार ने 23 स्थान का किया सुधार, 98वें पायदान पर पहुंचे। तो ये सुमित नागल जी जो है स्पोर्ट्स रिलेटेड करंट अफेयर है, चेन्नई ओपन टाइटल को जीते हैं और टॉप 100 के लोगों में शुमार हो गए, बहुत अच्छी बात है। आगे बढ़े, primary purpose of establishing the Sangeet Natak Akademi in Hyderabad is to what? चलिए बताइए प्राइमरी पर्पस क्या है संगीत नाटक अकेडमी का हैदराबाद में विकसित करने का, बताइए। Yes, try to give answer man my dear. Yes, हाँ जी, थर्ड शादी की क्या लिख रहा हो सर? मैराथन आप संडे को कराइए प्लीज और घटनासार कंप्लीट कराइए। बिल्कुल रिचा मैम, मैं पूरा घटनासार करवाऊंगा, लेकिन मेरे को ये चाहिए कि तकरीबन उसमें 500 बच्चे लाइव रहे। हमने बोल दिया है अपने वाईटी मैनेजर से कि हम लोग नेक्स्ट संडे वो एक पूरा का पूरा मैराथन करने वाले हैं, राइट। बहुत बड़ा मैराथन रहेगा, 5 से 6 घंटे का, जितना हो सकता है हम करवाएंगे उसको, ठीक है। चलिए, तो आप देखें the primary purpose of establishing the Sangeet Natak Akademi in Hyderabad is to what. देखो अभी हाल ही में संगीत नाटक अकादमी का जो हम बोले ना प्राइमरी पर्पस हैदराबाद, हैदराबाद में स्टैब्लिश करा गया है, ठीक है। अब ये क्यों है, मेन चीज मालूम है क्या है जी, बहुत फेमस म्यूजिक प्लेयर है जिनका नाम है घंटासाला, घंटासाला, राइट। तो साउथ इंडिया के बहुत फेमस म्यूजिशियन है, ठीक है। तो उनकी लीगेसी को बढ़ावा देना मेन मकसद है, राइट। तो इसका आंसर हो जाएगा बेटा जी ए, राइट। तो हमें पता होना चाहिए, राइट। और सारे बच्चों ने सही आंसर भी दिया है, देवेश एंड ऑल, राइट। तो ये हमको याद रखना है। यहाँ पर इनका फोटो है घंटासाला जी का, राइट। और इनके नाम पर 2003 में स्टैंप निकाला गया था। आप समझ रहे हैं कितने फेमस होंगे, 2003 में ही स्टैंप इनके नाम पर निकाला गया था, राइट। तो homage to the enduring legacy of Ghantasala, move comes as a significant step to bolster the representation of academy in South India. ये हमको याद रखना, बहुत फेमस ये म्यूजिशियन है, स्वतंत्रता सेनानी भी है, पद्म अवार्ड से सम्मानित भी है, दुनिया भर में संगीत के प्रति उत्साही लोगों के साथ गहराई से इन्होंने मतलब वही गूंजते रहे एंड ऑल। इनके बारे में यही सब लिखा हुआ है कि पूरा इनका नाम क्या है जी, तो घंटासाला वेंकटेश्वर राव, राइट। ये हमको याद रखना है। कब इनका जन्म हुआ, 1922, 4 दिसंबर, दैट्स ऑल। उसके अलावा कब मृत्यु हुई तो वो सब आप देख लीजिएगा, ठीक है। फिर ये क्या क्या काम कर रहे हैं ये भी आप लोग जानते हैं। चलिए नेक्स्ट हम लोग चलें तो देखिए आप लोगों को मैंने बता ही दिया है, इंपॉर्टेंट है, राइट। इंपॉर्टेंट क्या है जी, हाल ही में श्रीलंका और मॉरिशस उन्होंने भी अडॉप्ट कर लिया है यूपीआई, राइट। भारत का यूपीआई जो है वो वहां पर भी परचम जो है लहराया जा रहा है। खैर, तो ये हमको याद रखना है। इसके अलावा, इसके अलावा नेक्स्ट आप देखेंगे मोदी जी जो है विजिट करें यूएई। अब मैं देखो पूरे के पूरे जो भी current affairs के वन लाइनर है वो रिवाइज करवाने वाला हूं, आप लोग फटाफट फटाफट रिवाइज करिएगा, मेरे साथ बोलिएगा, राइट। तो आप लोगों को ये बताना है कि हाल ही में बीएपीएस that is Akshardham का टेम्पल है, ये कहां पर बना हुआ है? तो ये जो है स्थापित हुआ है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में, ठीक है। तो ये हमको याद रखना। अब इनॉग्रेट करने कौन जा रहा है? तो मोदी जी जा रहे हैं, ये मैंने आपको पहले भी बताया, तो ये आपको याद रख लेना है, मोदी जी जा रहे हैं, ठीक है, इनॉग्रेट करने के लिए यूएई में जो टेम्पल बना हुआ है, ठीक है। अब इनॉग्रेट करने कब जा रहे हैं? तो आज ही जो है ये गए हुए हैं 14 फरवरी, तो 13-14 फरवरी जो है यूएई में रहेंगे, ठीक है। और कल का फोटो मैंने आपको बता ही दिया है, तो ये हमको याद रखना है। उसके अलावा आप देखेंगे जी वन लाइनर में दिल्ली चलो प्रोटेस्ट चल रहा है, ठीक है। सरकार की भी कुछ मतलब बोल सकते हैं प्रॉब्लम्स है, और उसके अलावा फार्मर्स की भी प्रॉब्लम्स है। इस पर मैंने एक रील बनाया हुआ है, एक शॉर्ट बनाया हुआ है, उसको जरूर देखिएगा, एक बार जरूर देखो उसको। अब भी जाओ एग्जाम, मतलब ये जो क्लास खत्म होगा इसके बाद जस्ट अभी जाओ और जाके देखो, ठीक है। उसमें जितना इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हो सकता था वो मैंने सारा का सारा डाल दिया बच्चों, राइट। तो यहां पर आप देखिए दिल्ली चलो करके प्रोटेस्ट चल रहा है। अब आप लोगों को यह बताना है कि दिल्ली चलो करके नारा किसने दिया था, दिल्ली चलो जो स्लोगन है किसने दिया था, ठीक है। और दिल्ली चलो एक मूवमेंट भी था, अगर आप उस शॉर्ट को देख लोगे तो वहां से आपको जानकारी मिल जाएगी, राइट। तो दिल्ली चलो करके एक मूवमेंट भी था, राइट। तो उसके बारे में भी आप लोग जरूर बताइएगा कि वो क्यों चलाया गया था, कब चलाया गया था, राइट। तो मार्च हो गई जी 13 फरवरी, ठीक है। और अभी भी ये मार्च जारी जारी है, जिसको फार्मर्स प्रोटेस्ट 2.0 का नाम दिया जा रहा है। क्या क्या प्रॉब्लम्स थी ये कल हमने पढ़ा, इस पे मैं एक अलग से एक वीडियो पूरी की पूरी बनाऊंगा, राइट। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखें, union minister Amit Shah inaugurated Narayan Shastri institute of technology in Ahmedabad Gujarat, right. तो इन्होंने एक इंस्टीट्यूट बनाया है अहमदाबाद गुजरात में, और वो पहली बार जो है फॉरेंसिक स्टडीज जो है करवाने वाला है गुजरात, ठीक है। तो ये हमको याद रख लेना है। इसके अलावा नेक्स्ट हम लोग चलें तो इंडिया का सबसे ओल्डेस्ट टेस्ट क्रिकेटर और फॉर्मर कैप्टन, ठीक है, टेस्ट क्रिकेटर और फॉर्मर कैप्टन जिनका नाम है जी दत्ताजी राव गायकवाड़, राइट, इनका हाल ही में निधन हो गया है। तो देखो निधन को लेकर हमें याद इसलिए रखना है क्योंकि RO aro के एग्जाम में, ठीक है, कल भी अगर आप लोगों ने ढंग से देखा होगा तो वहां पर भी इससे संबंधित कुछ क्वेश्चंस पूछे गए, पूछे गए कि नहीं पूछे गए, राइट, आए थे कि नहीं आए थे क्रोनोलॉजी में। तो हमें याद होना चाहिए कि भैया 14 फरवरी की न्यूज हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। उसमें अभी हाल ही में जो है एक बहुत फेमस टेस्ट क्रिकेटर है जिनका नाम है जी दत्ताजी राव गायकवाड़ जी, इनका हाल ही में निधन हो गया because of the diseases, right. तो भारत के सबसे उम्रदराज टेस्ट क्रिकेटर और पूर्व कप्तान दत्ताजी राव गायकवाड़ जी का उम्र संबंधित कई सारी बीमारियों के कारण निधन हो गया है। ये तकरीबन 11 से ज्यादा टेस्ट मैच खेले थे 1952-59 के बीच में, राइट। फिर हम बात करें जी बिहार के चीफ मिनिस्टर साहब, फिर से रिवाइज करवा रहा हूं मैं, one liner quick facts and revision, right. तो जो बिहार के चीफ मिनिस्टर साहब हैं नीतीश कुमार जी, अब आप लोग बताइए कि ये कौन सी बार फिर से शपथ लिए, ओथ लिए, कौन सी बार फिर से ओथ लिए, तो ये आप लोग जानते हैं नाइन्थ टाइम। इसके अलावा इन्होंने फिर से दल बदल ले कर लिया है, ठीक है, किसकी सरकार में आ गए, एनडीए लेड गवर्नमेंट, और ट्रस्ट बोर्ड भी जीत गए हैं, राइट। तो बहुमत भी इनको मिल गया है, वो भी कब, 12 फरवरी 2024 को। तो ये भी हमको थोड़ा सा याद रख लेना है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखें जी, तो जेवलिन थ्रोअर नीरज चोपड़ा जी। अब देखो फेमस तो है ही है नीरज चोपड़ा सर, राइट, और इनका कोई तोड़ ही नहीं है। तो इनको एक्नॉलेज करने के लिए यूरोप का, यूरोप का एक कोई म्यूजियम है, बहुत बड़ा म्यूजियम है स्विट्जरलैंड में, वहां पर इनके नाम का एक प्लेक तैयार करा गया है। प्लेक मतलब इस तरीके से एक बोल सकते हैं ना कि इनको सम्मानित करने के लिए जो है एक म्यूजियम में स्विट्जरलैंड में, जहां उसका नाम है जी ice palace, that is Jungfrau Switzerland, वहां पर ये कुछ इस तरह से बनाया गया है, दैट्स ऑल, राइट। तो ये हमको याद रख लेना है कि हाँ भाई नीरज चोपड़ा जी के नाम का एक प्लेक, प्लेक या फिर इनको सम्मानित करने के लिए जो एक सिल्ली लगाई गई है जिसमें इनके बारे में लिखा गया है, वहां पर सारे के सारे लोग जाते हैं, ठीक है। तुम भी अगर स्विट्जरलैंड घूमने जाओगे तो इस फेमस म्यूजियम में जरूर जाओगे जो कि स्विट्जरलैंड में, तो ये आप उनको याद रख लेना है, जेवलिन थ्रोअर है। इसके अलावा मैंने आपको कल बताया था कि कीनिया के काफी famous personality, right, athlete, marathon, right, तो कैल्विन साहब जो है इनका 24 साल की उम्र में ही निधन हो गया, जो कि कहाँ के हैं जी, कीनिया के। कीनिया के। जिस तरीके से हम लोग मैराथन करते हैं, जिस तरह से हम लोग मैराथन करते हैं, राइट, हम लोग क्लास की मैराथन करते हैं, एक्चुअली में नाम यहां से आया है क्योंकि ये लंबी दौड़ करते हैं, ऐसे ही हम लोग भी लंबी दौड़ अब अगले संडे करने वाले हैं। तो ये आपको याद रखना है, world marathon record holder Kelvin Kiptum and his coach died in a traffic accident that too on twelfth of February, ठीक है, ये हम लोगों ने देख लिया। उसके अलावा कुछ क्विक फैक्ट्स जो इंपॉर्टेंट है, राइट, जो मैंने फिर से लेना चालू कर दिए हैं। तो चेन्नई सुपर किंग्स, उन्होंने अपॉइंट किसको कराया जी, कैटरीना कैफ को as the brand ambassador, right. Katrina Kaif को ऐसे ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट कर दिया गया है किसके द्वारा जी, चेन्नई सुपर किंग्स के द्वारा। तो ये हमको याद रखना है किसके लिए जी, आईपीएल 2024 के लिए, राइट। तो ब्रांड एम्बेसडर किसको रखा गया है जी, कैटरीना कैफ को, ये आपको याद रख लेना है, ठीक है। फिर से वन मोर पॉइंट, फिर से आपको याद रखना है कि भाई किसको अपॉइंट करा गया है आईपीएल 2024 के चेन्नई सुपर किंग्स के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में, तो वो है जी कैटरीना कैफ जी, राइट। इसके अलावा कैटरीना कैफ की बात करिए तो जो एतिहाद एयरवेज है, Etihad Airways, Etihad E T I H A D Airways, ठीक है, उसकी भी ये ब्रांड एम्बेसडर है एतिहाद एयरवेज की। उसके अलावा आप देखें जी सीएसके जो है उन्होंने भी स्पॉन्सरशिप किसके साथ साइन करी है जी, वो भी एतिहाद एयरवेज के साथ, सी जो चेन्नई सुपर किंग है उसने भी स्पॉन्सरशिप मतलब करी हुई है, राइट। तो ये दो चार चीजें आपको याद रख लेना है। गौरव क्या बोल रहा है, विक्की कौशल की वाइफ, ओ my God, वाह वाह, अच्छा रहा तुमने ये नहीं बोला कि मेरी बीबी, <laughs> ठीक है, मजाक में बोल रहा हूँ, सीरियस मत हो जाइएगा। चलिए, तो ये हम लोगों ने देख लिया वन लाइनर क्विक रिवीजन में। इसके अलावा फिर से आप देखिए Institute of Electrical and Electronics Engineering Kerala, right, selection award the 2024 KPP Nambiar award to ISRO chairman Somanath. तो देखो इसरो के जो चेयरमैन है जिनका नाम क्या है जी? सोमनाथ, एस सोमनाथ, राइट। जो इसरो के चेयरमैन साहब हैं एस सोमनाथ, इनको कौन से अवार्ड से सम्मानित करा गया है जी? I triple E Kerala section के द्वारा जो है केपीपी नाम्बियार अवार्ड, राइट। तो किसको दिया गया है जी? इसरो के चेयरमैन जिनका नाम है डॉक्टर एस सोमनाथ, जो कि चेयरमैन है इसरो के। अब आप लोगों को यह बताना है कि इसरो कब आया, ठीक है, कब आया, इसरो को पहले क्या बोला जाता था ये भी आप बताइए। इसरो को पहले कुछ और नाम से जाना जाता था तो वो भी आप बताइएगा, राइट। इसरो का फुल फॉर्म तो तुम लोग जानते हो, इंडियन साइंस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। खैर नेक्स्ट हम लोग चलें तो ऑस्ट्रेलिया ने डिफीट कर दिया भारत को अंडर 19 वर्ल्ड कप में, फाइनल में साउथ अफ्रीका में, ये हमको याद रखना है, ठीक है। तो यही बस था, उसके अलावा तो कुछ खास था नहीं। फिर प्रधानमंत्री ने हाल ही में वर्चुअली एड्रेस करा 200 वाट 200 वर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेशन किसका जी? स्वामी दयानंद सरस्वती जी का, वो भी कल परसों की परसों की बात है। तो ये फिर से याद रखिएगा, मोदी जी ने पार्टिसिपेट करा और किसकी एनिवर्सरी अभी देखने को मिली तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी की। अब आपको चार पांच चीजें थोड़ा सा रिसर्च करना है और बताना है। रिसर्च में क्या करना है कि भाई दयानंद सरस्वती जी जो थे वो हिस्ट्री अगर आपने ढंग से पढ़ा होगा, सुमित अरोड़ा सर जो पढ़ाते हैं, तो आप लोगों ने अगर पढ़ा होगा तो स्वामी दयानंद सरस्वती कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशन से संबंधित हैं ये जरा कमेंट बॉक्स में बताइए, ठीक है। कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशन जो हिस्ट्री से रिलेटेड है, ठीक है, संबंधित है, ये कमेंट बॉक्स में बताइए। दयानंद सरस्वती जी का मेन उद्देश्य क्या था, किस क्षेत्र में इन्होंने काम करा था, ये भी आप लोगों को बताना है, राइट। दिवाकर अर्चना, तो ये आप ये लोग बताइएगा कमेंट बॉक्स में, अच्छा लगेगा। फिर आप देखिए जी, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने अभी हाल ही में एक स्टैच्यू जो है उसका अनावरण करा, और स्टैच्यू का नाम क्या है जी, किसके ऊपर है जी? जनरल विपिन रावत, ठीक है, लेट जनरल विपिन रावत जी, जो कि कंट्री के पहले सीडीएस रहे हैं, कंट्री के पहले CDS that is chief of the defence staff रहे हैं। तो यहां पर एक क्वेश्चन ये हो जाता है कि पहले भारत के chief of the defence staff जो है वो कौन है जी? तो विपिन रावत जी, ये अपन को याद रखना है। कौन है भैया जी? विपिन रावत जी, ठीक है। उसके अलावा ये जो है मूर्ति का जो अनावरण हुआ है वो कहाँ हुआ है जी, उद्घाटन हुआ है वो कहाँ हुआ है जी? ये हुआ है जी देहरादून में। और वहां का भी एक स्कूल है जिसका नाम है Tons Bridge school, Tons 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 Bridge school Dehradun, Dehradun, right. तो ये हमको याद रख लेना है, क्लियर है। तो ये हम लोगों ने तमाम चीजें जो है आज की न्यूज की पढ़ी, राइट। तो हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा न्यूज में, फिर आखिरी में मैं यूपी स्टैटिक भी करवाने वाला हूं। देखो यूपी स्टैटिक पूरा याद करवाऊंगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, रोज हम लोग यूपी स्टैटिक पढ़ने वाले हैं। तो आज हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा, सबसे पहले उन बच्चों की तारीफ करी जो एफर्ट देते हैं। इन बच्चों ने, जैसे आप देखेंगे हमारे भाई रत्नेश और हमारे भाई बहन जी पलक मैम जो है, इन्होंने बहुत प्यारे तरीके से एफर्ट देके इन सब चीजों को बनाया, तो इन्हें याद भी हो गया होगा। इसके अलावा मैंने क्वेश्चन बताया कि देखो पर डे मैं क्वेश्चन बताऊंगा तो इससे आपको आइडिया होगा कि current affairs में क्वेश्चंस कैसे आ रहे हैं, क्या मैं पढ़ा रहा हूं वो सही पढ़ा रहा हूं, ये भी इंपॉर्टेंट है, तो इससे आपको पता चल जाएगा।
उसके अलावा आप देखेंगे जी भारत यूएई ने इंक करा है पैक्ट। क्यों करा है जी? क्योंकि जरूरी है डिजिटल पेमेंट को लेकर प्लेटफॉर्म्स मिलेंगे और हमारा यूपीआई का डंका तो अलग अलग जगहों पे बज ही रहा है, ये भी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले देख लिया है। उसके अलावा यूएई में अभी मोदी जी गए हुए हैं, क्यों गए हैं? तो वहां का जो पहला बहुत बड़ा हिंदू टेम्पल है बीएपीएस स्वामीनारायण अक्षरधाम जी से रिलेटेड है, तो वहां पर वो टेम्पल बना हुआ है, उसका उद्घाटन करने मोदी जी गए हैं। फिर आप देखेंगे विकास की रैंकिंग में अंबेडकर नगर की हैट्रिक, ये आप याद रखिएगा। एक क्लिक पर मिलेगी नागरिक सेवाएं, सारी की सारी नागरिक सेवाएं जो इंपॉर्टेंट है वो लखनऊ पुलिस के द्वारा दिया जाएगा। फिर यूपी में सौ शाखाएं खोलेगा कौन जी? ओवरसीज बैंक। तो तकरीबन एक डेढ़ साल दो साल के अंतर्गत जो है तकरीबन सौ अलग अलग शाखाएं खोली जाएंगी बैंकिंग से रिलेटेड। फिर आप देखेंगे जी 4.0 ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी हुई है जीबीसी फोर दशमलव ओ, राइट। ये कहां हुआ है जी? उत्तर प्रदेश में, राइट। इससे रिलेटेड आपको प्रोमिनेंट इन्वेस्टर्स कौन कौन है ये एक बार देख सकते हो, कहां कहां पर इन्वेस्टमेंट होगी, डेवलपमेंट से रिलेटेड है, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। उसके अलावा आप नोटिस करे होंगे स्वामी विवेकानंद सशक्तिकरण योजना के बारे में, जो कि क्या देगी, फ्री स्मार्टफोन देगी स्टूडेंट्स को, that too of the Uttar Pradesh. ये हम लोगों ने देख लिया, तो इसके बारे में पढ़ लिया। रेडियो डे कब मनाया जाता है? तेरह फरवरी, फिर से रिवाइज कर लिया। वर्ल्ड रेडियो डे के बारे में पढ़ लिया। वेमार ट्रायंगल क्या है तो ये भी आप लोग जानते हैं, alliance of three countries of Europe, specifically बच्चों कहां की जी? यूरोप की। फिर हम लोगों ने अंतरराष्ट्रीय कॉन्डम डे के रूप में देखा। Non constitutional to appoint deputy chief ministers, ये भी सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट है, ये भी हम लोगों ने देख लिया। क्लियर है बच्चों? तो ये हम लोगों ने देख लिया। उसके अलावा हम देखें, उसके अलावा हम लोगों ने एक <coughs> स्वाति पोर्टल है, इसके बारे में बात करी बच्चों, स्वाति पोर्टल को डेप्थ में पढ़ा। फिर सुमित नागल जी, जिन्होंने अभी हाल ही में जो है चेन्नई ओपन का टाइटल जीता है, तो उन्होंने किसको हराया, तो ये भी हम लोगों ने देख लिया। सुमित नागल जी जो है काय से, कौन से गेम से रिलेटेड है? Lawn tennis. अच्छा एक चीज और आपको याद होगा कि लॉन टेनिस से रिलेटेड एक और रोहन बोपन्ना साहब है, जो कि सबसे मतलब मेहनती तो है ही है, सबसे उम्र दराज एक प्लेयर बन गए। इसके ऊपर भी मैंने एक शॉर्ट बनाया था, राइट। तो आप लोग शॉर्ट जरूर देखा करिए, शॉर्ट में इवन रिकमेंडेशन भी दिया करिए कि सर नेक्स्ट शॉर्ट आप इस पे बनाइए, तो जो आप बोलेंगे उस पे मैं शॉर्ट बनाऊंगा, I promise you. लेकिन आपको वहीं पर कमेंट में बताना होगा सर this short is, अगर अच्छा है तो अच्छी बात है, नहीं तो ये बताइए कि सर नेक्स्ट शॉर्ट किस पे बनाया जाए, राइट। तो ये भी आप लोगों को बताना जी। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं primary purpose of establishing Sangeet Natak Natak academy in Hyderabad क्या है जी, तो घंटाशाला की लीगेसी को लेकर है, ये भी हम लोगों ने देख लिया बच्चों। इसके अलावा ये तो हम लोगों ने देख लिया, फिर कई सारे क्विक फैक्ट्स हम लोगों ने देखे। तो आज की जो 45 मिनट की क्लास है, 45 मिनट की क्लास में हम लोगों ने काफी कुछ कवर करने की कोशिश करी है। थोड़ा मैं फास्ट करता हूं ताकि आप लोगों के पास मतलब कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन पहुंच सके। तो मेरा कोशिश यही रहेगा कि 50 मिनट में हम लोग क्लास को समाप्त कर दें, राइट और नॉट, बताइए बच्चों, राइट। तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा आप देखो हम लोग बात करने वाले हैं अब फिलहाल में किसकी जी, हम लोग बात करने वाले हैं sessions of the Indian National Congress, जो कि कहां हो रहा है बच्चों, उत्तर प्रदेश में, टिल 1947, राइट। अब इंडियन नेशनल कांग्रेस के काफी सारे सेशन जो है उत्तर प्रदेश में हो रहे हैं।
जिनमें से कौन प्रेसिडेंट रहा। जैसे आप देखें जी, जो फोर्थ नंबर का सेशन हुआ था 1888 में, वो कहां हुआ था? प्रयागराज में हुआ था। कहां पर हुआ था बच्चों? प्रयागराज में, राइट। और प्रेसिडेंट कौन थे? जॉर्ज यूलू साहब। फोर्थ नंबर का सेशन प्रयागराज में हुआ था, इलाहाबाद, और प्रेसिडेंट कौन थे? जॉर्ज यूलू साहब। अब इनसे रिलेटेड मेन फैक्ट क्या है, देखिए आप लोग, for the first time in Britain he became the president of the Congress, right. For the first time अब ब्रिटेन बिकेम द मेंबर, राइट, पहली चीज। दूसरी हम बात करें, आठवें नंबर का सेशन 1892 में प्रयागराज में हुआ और व्योमेश चंद्र बनर्जी, कौन भैया जी? व्योमेश चंद्र बनर्जी जो है, ठीक है, वो क्या बने बच्चों? वो बने प्रेसिडेंट। कांग्रेस ने डिमांड करा reform in the currency policy. Congress ने क्या करा? डिमांड करा reform in the currency policy. इसके अलावा हम बात करें जी पंद्रहवें नंबर का सेशन जो कि 1899 में हुआ, लखनऊ में हुआ था, और यहां पर जो लीडर थे वो थे रोमेश भैया। तो रोमेश चंद्र दत्त साहब जो थे इसके प्रेसिडेंट थे, और कांग्रेस ने कॉन्स्टिट्यूशन को एडॉप्ट करा था, एक्सेप्ट करा, एडॉप्ट नहीं एक्सेप्ट करा था। तो कांग्रेस ने कॉन्स्टिट्यूशन को एक्सेप्ट कर लिया था कौन से सन में? 1899 में। फिर हम बात करें 21वें सेशन की, तो 1905 में ये सेशन हुआ था। कहां हुआ था बच्चों? बनारस में हुआ था, और यहां पर प्रेसिडेंट थे वो थे गोपाल कृष्ण गोखले साहब। गोपाल कृष्ण गोखले साहब, ये हमको याद रख लेना है। 26वां सेशन 1910 में प्रयागराज में हुआ और विलियम वीडनबर्ग जो थे इसके प्रेसिडेंट बन के रहे, ठीक है, विलियम वीडनबर्ग जो है इसके प्रेसिडेंट बने। फिर 31वां सेशन 1916 में लखनऊ में हो रखा है जी, तो यहाँ पे अंबिका चरण मजुमदार जो है, कौन बच्चों? अंबिका चरण मजुमदार, अंबिका चरण मजुमदार साहब हैं, ठीक है, ये इसके प्रेसिडेंट रहे। तो फिर से फटाफट लिख लो। अब आप लोगों को क्या करना है, जो भी मैं ये बता रहा हूं ना, इसकी टेबल बनाओ, राइट। जैसे रत्नेश ने बनाया, ठीक है, पलक मैम ने बनाया, तो आप इसकी भी टेबल बनाइए और इसकी टेबल भी हमारे तक पहुंचाइए कि हाँ जी सर ये देखिए हम लोगों ने एफर्ट डाले। I just want कि जिन्होंने बढ़िया तरीके से राइटिंग में टेबल बनाया होगा, ठीक है, आंसर दिया होगा, तो वो मैं पहले फ्रंट पेज पे लगाऊंगा कल की स्लाइड में, राइट। तो यहां पर आप देख सकते हैं 1916 लखनऊ, अंबिका चरण मजुमदार। फिर आप देखें 41 सेशन जो हुआ था 1925 का, वो हुआ कानपुर में, और मिस सरोजनी नायडू जी जो है वो है नहीं इसकी प्रेसिडेंट। फिर आप देखें 50वां सेशन 1936 में हुआ, यहां पर यह सेशन कहां हुआ? लखनऊ में हुआ। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी जो रहे वो इसके प्रेसिडेंट रहे। उसके अलावा आप देखें 55वां जो सेशन हुआ 1946 में हुआ, ठीक है, मेरठ में हुआ, और आचार्य जेबी कृपलानी साहब जो रहे वो इसके प्रेसिडेंट रहे। तो यहां पर आप देखिए ये नाम याद रखना बहुत जरूरी है, अपने उत्तर प्रदेश में कहां कहां पर सेशन हुए ये भी अपन को याद रखना है, राइट। तो यहां पर आपको क्या करना है जी, दो चार चीजें बहुत अच्छे तरीके से करनी है। वो ये कि कहां कहां पर सेशंस हुए, कहां कहां पर कांग्रेस के अधिवेशन हुए, ये हमको याद रखना है। तो कहां कहां हुए? प्रयागराज मतलब इलाहाबाद, दूसरा लखनऊ, फिर आप देखेंगे वाराणसी, मेरठ में भी हुआ, फिर उसके अलावा कानपुर में भी हुआ, राइट। तो लखनऊ एंड ऑल, तो ये हम लोगों ने देख लिया। Is this very much clear और नॉट? यस, राइटिंग अच्छी नहीं है तो राइटिंग को अच्छा करो, है कि नहीं है जी? राइटिंग को अच्छा करो, क्लियर है। तो ये हम लोगों ने देख लिया। उसके अलावा अब आप देखो फिर से एक बार और चीज देख लो कि जो गोपाल कृष्ण गोखले साहब हैं, ठीक है, इस टाइम पे क्या हुआ था, कंट्रोवर्सी हो गई थी कांग्रेस में, ठीक है, ठीक है, Prince of Wales and all, तो welcome of the proposal of Prince and Wales हुआ था, खैर छोड़ो, ठीक है। इंडियन प्रेस एक्ट का पास हुआ था, तो जब विलियम वीडनबर्ग जो थे वो इसके प्रेसिडेंट थे। छब्बीसवां सेशन जो 1910 में हुआ था प्रयागराज में, वहां पर इंडियन प्रेस एक्ट उस टाइम पे पास करा गया था, ठीक है। उसके अलावा इकतीसवें सेशन में जब अंबिका साहब थे, अंबिका चरण मजुमदार साहब, उस टाइम पे एग्रीमेंट हुआ था, राइट, 1916 में आपको याद होगा, लखनऊ पैक्ट के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो एग्रीमेंट हुआ था कांग्रेस के बीच में और मुसलमान मुस्लिम लीग के बीच में, राइट, ये हमको याद रखना है। फिर इकतालीसवां फोर्टी फर्स्ट सेशन जो कानपुर में हुआ था, जब सरोजिनी नायडू मैम जो थी वो इसकी प्रेसिडेंट थी, उस टाइम पे सबसे बड़ी जो खास बात थी कि पहली विमेन जो कि प्रेसिडेंट बनी थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की, वो थी सरोजनी नायडू, सरोजनी नायडू। अब आप ये भी बताइए कि पहली women chief minister of Uttar Pradesh कौन है, ये भी आप लोगों को याद रखना है। क्लियर है जी? चलिए ये आपको याद रखना है। उसके अलावा हम लोग देखें पंडित जवाहरलाल नेहरू साहब, पचासवां सेशन हुआ 36 में लखनऊ में, और स्टैब्लिश इन्होंने क्या करा जी, पार्लियामेंट बोर्ड को स्टैब्लिश करा। तो ये बहुत बड़ी बात है कि लखनऊ में पार्लियामेंट बोर्ड जो है संसद का एक बोर्ड गठित करा गया, ये इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा हम लोग देखेंगे पचपनवें सेशन में 46 जो कि मेरठ में हुआ, यहां पर आचार्य जेवी कृपलानी साहब जो रहे वो प्रेसिडेंट रहे। Congress president at the time of independence was also witnessed, right. तो ये हमको याद रखना है, Congress president at the time of independence वो भी यही थे। खैर तो ये हम लोगों ने देखा बच्चों। Is this very much clear और not? Yes, anyone any doubt till here, please let me know. Yes anyone? Yes, तुम लोगों को लगता होगा ना कि लाइफ में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। देखो मैं तुम लोगों से यही कहूंगा कि जिन्हें कोई मौका नहीं देता ना, उनको, उनको समय से याद रखना, मेहनत मौका देती है, तो मेहनत करोगे तो मौका जरूर मिलेगा। Yes Sucheta Kripalani ji, very good, very good guys, very good. Anyone any doubt till here? Yes Ankita ji, Annie Besant 1917। अच्छा गांधी जी कब बने थे ये भी आप लोग बताइए। एनीवन एनी डाउट, राइट। देखो तुम लोग जो है जितने ज्यादा हो सकता है अपने दोस्तों तक, जो भी यूपी पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं वहां तक पहुंचाओ। यूपी की देखो बहुत ज्यादा खबरें नहीं आती हैं, लेकिन जितनी आती हैं वो मैं कवर करने की कोशिश करता हूँ। स्टेट की मेजर न्यूज कितनी होंगी, 4 से 5। अब हम लोग एक और नई चीज करने वाले हैं, जैसे अब UPPSC का पास में आने वाला है तो हम लोग रिवीजन के भी कुछ पॉइंट्स डालेंगे। मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ हम लोग daily current affairs डालेंगे। daily current affairs हम 20 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट, आधे घंटे रखेंगे और बाकी टाइम पर हम लोग क्या करेंगे, जो साल भर में हम लोगों ने पढ़ा था वो भी हम लोग दिखाने वाले हैं। तो लीडर बोर्ड का अच्छा याद दिला दिया मेरे प्यारे बच्चों। तो यहाँ पर आप देखें जी, प्रियंका चौहान जो है आज की नंबर 1 विजेता रही हैं। प्रतीक्षा गौतम जी ने भी आंसर दिए। तो आज मैंने 6 क्वेश्चंस पूछे थे, ये 6-7 क्वेश्चंस हम लोगों ने पूछे। उसके अलावा तकरीबन 20-25 फैक्ट्स पढ़े, मोर देन इनफ है, राइट। तो इन लोगों के सारे के सारे बच्चों के क्या करने वाला हूं मैं, फोटो लेके मैं अपने अमन नामदेव सर करके टेलीग्राम चैनल में डालने वाला हूं। तो आप लोग चाहें तो इनको बधाई दे सकते हैं। Priyanka ma'am, Pratiksha Gautam, Palak ma'am, aspirant, Sumaira, Sagun, Radha, Jyoti, right. तो इतने सारे बच्चे हैं। Very good guys, very good, you guys are really awesome, है ना।
चलिए, so that's all from my side guys. I hope you enjoyed this lecture. Thanks a lot guys for listening as usual, very patiently and peacefully. Bye bye, take care, ध्यान रखिएगा। कल फिर मिलते हैं सुबह सुबह नौ बजे। और ध्यान रखिएगा एक और चीज कि हम लोग संडे को एक मैराथन करने वाले हैं घटना सार की, तो आप लोग जरूर उसको देखिएगा। बहुत सारे फैक्ट्स होने वाले हैं, साल भर की मुख्य अंतर्राष्ट्रीय, इंडियन न्यूज, इंटरनेशनल न्यूज, सारी की सारी चीजें जो है वो हम लोग कल पढ़ने वाले हैं, राइट। चलिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा आप अपना।